इसके उपरांत यदि देखें तो स्वतंत्रता संग्राम के साथ साथ वीर सावरकर जी ने सामाजिक न्याय के लिए जो कार्य करने का प्रयास किया, समाज में अस्पृश्यता को दूर करने के लिए उन्होंने बहुत पहले यह कार्य शुरू किया था। बाबा साहब अंबेडकर से भी कुछ वर्ष पूर्व उन्होंने यह विषय को शुरू कर दिया था। गणेश उत्सव में उस जमाने में एक परंपरा थी कि जब गणेश उत्सव में भोज होता था तो जो भी लोग भोजन कर रहे होते थे तो कम से कम कोई एक ब्राह्मण वहां पे जरूर होना चाहिए था। इन्होंने यह व्यवस्था बनाई कि एक महार या वाल्मीकि समाज के व्यक्ति जरूर होने चाहिए। और फिर उस उत्सव में चाहे भजन करने वाले लोग हों, उसमें भी उन्होंने समाज के सभी वर्गों को साथ में लिया। और डॉक्टर अंबेडकर ने भी उनकी इस प्रयास की प्रशंसा करते हुए पत्र लिखा। उन्होंने कहा कि मैं अप्रिशिएट करता हूं आपके इस प्रयास को कि जो आप अनटचेबिलिटी के लिए कर रहे हैं, परंतु हिंदू समाज के साथ पूरे इंटीग्रेशन के लिए सिर्फ अनटचेबिलिटी नहीं बल्कि इस कास्ट के सिस्टम को भी समाप्त करने की आवश्यकता है। और आप उस कुछ चुनिंदा नेताओं में हैं जिन्होंने कि इस बात को समझकर प्रयास किया है। और ये डॉक्टर अंबेडकर के वर्क्स एंड स्पीचेस जो धनंजय कीर जी के द्वारा प्रकाशित है, उसमें बाकायदा इसका उल्लेख है। इसका अर्थ क्या हुआ कि वही जो बाबा साहब का विचार था, सावरकर जी उसी विचार को आगे बढ़ा रहे थे। तो एक तरफ वो राष्ट्रवाद के विचार को लेकर आगे बढ़ रहे थे और दूसरी तरफ समाज के हर वर्ग को न्याय मिले, हर वर्ग को सम्मान मिले, उसके लिए भी आगे बढ़ रहे थे। अगर आज हम देखें, अब हम आज के कालखंड में आ जाएं, यह स्वतंत्रता का अमृत महोत्सव वर्ष पिछले वर्ष पूर्ण हो गया है, पंछियों के परों में न पहुंचा, तो उसको सुनिश्चित करने का प्रयास किया। वही विचार जो 100 साल पहले सावरकर जी ने प्रतिपादित किया था, वो ही आज की डेट में चरितार्थ हो रहा है। अब मैं एक विषय और आपसे यह कहना चाहूंगा कि डॉक्टर अंबेडकर और सावरकर जी के बारे में एक और कंजंक्टिंग पॉइंट आता है। वो क्या है कि जब सावरकर जी को गांधी जी की हत्या के मामले में आरोपी बना दिया गया तो उनके वकील भोपटकर जी थे, उन्होंने इस बात का संस्मरण किया है कि डॉक्टर अंबेडकर ने उनसे संपर्क किया और कहा कि क्या आप मुझसे मथुरा रोड पे आज मिल सकते हैं। ये वहां मिलने गए और एकांत में डॉक्टर अंबेडकर ने उनसे बात किया और कहा कि आपके क्लाइंट यानी सावरकर जी के खिलाफ कोई सबूत नहीं है और उन्हें बिना वजह फंसाने का प्रयास किया जा रहा है। तो उन्होंने पूछा कौन, नाम नहीं लिया उन्होंने। उन्होंने यह भी कहा कि कैबिनेट के कई सदस्य इस बात को लेकर खुश नहीं हैं जिस ढंग से यह किया जा रहा है, क्योंकि सबूत के नाम पर सिर्फ दिगंबर बड़गे का एक वक्तव्य था कि उसने यह कहा कि उसने एक डिस्टेंस से सुना कि जब सावरकर और नाथूराम गोडसे आपस में बात कर रहे थे तो चलते समय सावरकर ने उनसे मराठी भाषा में कहा, शायद उसको कहते हैं यशस्वी हो हुआ है, मतलब होकर आओ। अब यशस्वी हो इस आधार के ऊपर आपने कहा, यह मान लिया गया कि वो इसी संदर्भ में कहा गया है, ऐसा कोई सबूत टिक नहीं पाया। और इस बात का जो उल्लेख है वो मालगांवकर जी ने, मनोहर मालगांवकर जी ने अपनी पुस्तक में जो मैकमिलन प्रेस लंदन से छपी है, 1975 में छपी है, उसमें उल्लेख किया। अगर किसी को इस पे आपत्ति हो तो वो इस बात पे जाकर सोचे कि क्या भाई मालगांवकर जी का तो कोई संघ से संबंध नहीं था, ना मैकमिलन प्रेस का कोई संघ से संबंध है।
इसलिए आप ये समझिए, और फिर अगर किसको फिर भी लगता है कि साहब ये गलत है, ये तथ्य नहीं है, ये कहानी है, तो ये भी समझिए लाल किले का केस चलने के बाद फाइनल केस तब भी नहीं हुआ था, फिर वो पंजाब हाई कोर्ट में शिमला में केस चला है, उसके आगे की प्रोसीडिंग। जब शिमला में केस चला है तो फिर सरकार ने सावरकर जी के को पुनः आरोपी क्यों नहीं बनाया? हाई कोर्ट में सावरकर जी के खिलाफ याचिका क्यों नहीं दी? क्योंकि उन्हें पता था कि सबूत नाम की कोई चीज नहीं है। इसलिए बहुत दुखद हो जाता है कि जिस व्यक्ति ने अपना पूरा जीवन देश के लिए लगाया, जिसने काला पानी सहा, जिन्होंने दो जन्मों के कारावास की सजा सही, उनको स्वतंत्र भारत में भी अपमानित और लांछित करते थे। एक और बिंदु है, देखिए, यद्यपि मैं इस विषय को सांप्रदायिक नजरिए से नहीं कहना चाहता, परंतु डॉक्टर अंबेडकर और सावरकर जी में एक और बिंदु में बहुत समानता है। सावरकर जी पर आरोप लगाया जाता है कि उन्होंने युवकों से कहा कि आप ब्रिटिश सेना में जाकर भर्ती हो जाइए। क्यों कहा? नाइनटीन थर्टीज में सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू होने से पहले भारत की सेना में जो ब्रिटिश आर्मी थी और एक होती थी जो प्रिंसली स्टेट से आर्मी जाती थी, उस ब्रिटिश आर्मी में बहुत बड़ा एक सांप्रदायिक असंतुलन था। यह बात मोहम्मद अली जिन्ना ने एसोसिएटेड प्रेस को दिए गए अपने इंटरव्यू में कहा है कि भारत की सेना में पचपन से साठ फीसदी सैनिक पंजाब से आते हैं, यानी वो पंजाब आज का जो भारत का पंजाब और जिसमें पाकिस्तान वाला पंजाब भी मिला लीजिए। और उन्होंने कहा उसमें बहुत भारी संख्या में, मेजॉरिटी संख्या में मुस्लिम सैनिक हैं जो वेस्ट पंजाब से भी हैं, यानी आज का जो पाकिस्तान में चला गया। इसलिए हम आश्वस्त हैं कि पाकिस्तान भी बनेगा और वो एक मजबूत राष्ट्र भी रहेगा और हम अपना हक लेने में सफल रहेंगे। किसी कांग्रेस के नेता का ध्यान नहीं गया इसके ऊपर। डॉक्टर अंबेडकर ने जब महार जाति के युवकों से कहा कि तुम सेना में भर्ती हो, उन्होंने यह बात पाकिस्तान अथवा भारत का विभाजन अपनी किताब में सौ से एक सौ दसवें पेज के बीच में पढ़िएगा तो ये सारे डिटेल्स उन्होंने दिए हैं कि उनके अनुसार जनसंख्या का यह असंतुलन, सेना में यह असंतुलन भारत के लिए अच्छा नहीं है, भारत की सेना के प्रोफेशनलिज्म के लिए भी अच्छा नहीं है, क्योंकि मुस्लिम लीग के नेता कई इस प्रकार की बातें कर रहे थे। और यह भी एक सत्य है कि विभाजन के बाद लगभग यही हुआ कि निन्यानवे परसेंट जो मुस्लिम सैनिक थे वो पाकिस्तान चले गए और निन्यानवे परसेंट हिंदू सैनिक जो थे वो भारत आ गए। ब्रिगेडियर मोहम्मद उस्मान जैसे कुछ जो हमारे महान वीर योद्धा थे उनको अपवाद स्वरूप छोड़ दे। तो अब आप देखिए, जैसे ही सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ, सुभाष चंद्र बोस जी का वहीं पर मतभेद हुआ गांधी जी से और कांग्रेस से। एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस को सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू होता, पर्ल हार्बर हो गया था, वर्ल्ड का पावर इक्वेशन अपसेट होता नजर आ रहा था। अब अंग्रेजों की मजबूरी थी कि उन्हें सैनिक चाहिए थे, क्योंकि सैनिक, अब उन्होंने धड़ाधड़ रिक्रूटमेंट शुरू किए। तब वीर सावरकर जी ने कानपुर में जाके अपने भाषण में बोला था, कहा था ये अंग्रेज जो तुमको हथियार रखने नहीं देते, अगर तुम, तुम पिस्तौल का एक छोटा सा भी हथियार तुम्हारे पास मिल जाए तो तुम्हें जेल में डाल देते हैं, आज ये तुम्हें पिस्तौल ही नहीं देंगे, बंदूक ही नहीं देंगे, मशीन गन और तोप भी देंगे, अपना जंगी बेड़ा भी देंगे, फौज में शामिल हो और इन सारी चीजों को अपने अधिकार में लो। आप सोचिए कि उन्होंने उस सोच के आधार पर कहा और उस सोच का अंतर क्या पड़ा। उनतालीस से छियालीस आते आते बदलाव यह होता है कि भारी संख्या में जो वो सैनिक जाते हैं उनसे क्या बदलाव पड़ा, अब उसका मैं आपको उदाहरण देता हूं। पच्चीस जून उन्नीस सौ चौवालीस को नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद रेडियो से अपने एक, अ, प्रसारण में कहा है, और यह प्रसारण आज भी आप चाहें तो जाके सुन सकते हैं। उन्होंने कहा कि जब ज्यादातर कांग्रेस नेता आजाद हिंद फौज के सैनिकों को भाड़े का सैनिक कह के उनका मजाक उड़ा रहे हैं, मुझे खुशी है इस बात की कि भारत में मिस्टर सावरकर जैसे कुछ लोग हैं जो समझदारी के साथ भारतीय युवकों को सेना में शामिल करने की बात कह रहे हैं, और यही युवक हमारी शक्ति बन रहे हैं। अब आप समझिए कि उन 6-7 सालों में भारी संख्या में जो रिक्रूटमेंट हुआ, जो आईएनए में गए, उसमें सबसे ज्यादा संख्या में जो युवा सैनिक ही थे जो पिछले 6, 7, 8 सालों में जाकर आईएनए में गए थे। और देश को आजादी मिलने में सबसे बड़ा योगदान किसका था, इसके लिए मैं फिर आपको कोट करता हूं। आप सब लोगों को पता होगा भारत के इतिहास की एक ऐसी घटना जिसको ऑलमोस्ट गायब कर दिया गया। ये बताइए, आजादी के आंदोलन की जब बात कही जाती है, 1942 में।